ठीक है, पावर प्रोटेक्शन में जाता है।
हम्म
तो ये अभी ग्रीन लाइट जल रही है और उसके तुरंत बाद ये लाइट आ गई, उसके बाद ये एक दो तीन चार पाँच,
आ गए। हम्म।
छः पर।
फिर से काउंट करते हैं, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, फाइव टाइम ब्लिंक में जा रहा है ये। बैकलाइट जलने के बाद ये फॉल्ट में जा रहा है। अच्छा, दोबारा हम चालू करते हैं, क्या डिस्प्ले आने के बाद फाइव टाइम में जाता है या पहले से ही, वो देख लो पहले। तो सोनी का डिस्प्ले नहीं आता है तो पैनल पे वोल्टेज भी नहीं जा रहा है, तो आपको पहले ऑन करना है उधर से।
मैंने ऑन ही है अभी, ऑफ करो।
नहीं नहीं वो नहीं वो नहीं, आ, आपका जो पावर स्विच है वो दबाना पड़ता है एवरी टाइम, फाइव टाइम में जाता है तब। तो ये ग्रीन से ये डिस्प्ले आए बिना ही इसमें जा रहा है, मतलब सोनी लिखा हुआ नहीं आता है। तो इससे क्या क्या समझ में आता है हमको?
नहीं आ रहा है, बैकलाइट नहीं है,
सबसे पहली चीज़ बैकलाइट ओके है, और दूसरा हमारा पिक्चर नहीं बना अभी तक, तो पिक्चर नहीं बना तो एकदम से दिमाग में जाता है कि भाई टिकॉन एरिया आपको देखना है, ठीक है, और पैनल एरिया देखना है।
ओके। जी जी।
ओके, आइए। रीसेट का मतलब क्या, अभी फाइव टाइम में गया, अब चालू ही रखोगे तो ये बंद ही नहीं होगा, फाइव टाइम में ही रहेगा। और इसको यहाँ से भी बंद करोगे और ये लगा हुआ है तो भी ये डिस्चार्ज नहीं हुआ, जब तक डिस्चार्ज नहीं हुआ तब तक ये फाइव टाइम में रहेगा। तो एवरी टाइम इसको रीसेट करने के लिए आपको,
निकालना पड़ेगा।
और दूसरा फाइव टाइम में जाने से पहले अपने पास कुछ समय रहता है वोल्टेज चेक करने का, मतलब एक तीन चार सेकंड तो मिला अपने को, है ना। उतने टाइम में आप तैयार हो जाओ multimeter के साथ वोल्टेज देखने के लिए। तो उसके लिए क्या है कि आपको पूरा एरिया दिखना चाहिए पैनल का। तो क्या क्या निकाल दोगे आप सब पहले, या तो आप यहाँ से भी देख सकते हो, लेकिन यहाँ पर देखो खाली फ्यूज पे आप वोल्टेज चेक कर सकते हो। तो खाली हम पहले इस पे वोल्टेज चेक कर लेंगे। बहुत रिस्की एरिया है क्योंकि आप यहाँ पर जाने के बाद ना ग्राउंड पे टच होने का प्रो आपका चांस है, ठीक है। फिर भी एक मिनट देख लो, अभी ये पूरा हिस्सा जो है इसके साथ आ जाएगा, तो ये स्क्रू खोलने की आपको ज़रूरत नहीं है। दबा के ऐसे, ठीक है, ऐसे खोलना है, ठीक है।
हम्म।
इसकी अभी ज़रूरत नहीं है, अभी खोलने की बात अभी आई नहीं है, ठीक है।
यस।
ये इस तरह से अब देखो डस्ट जो है इसमें बहुत थी, है ना। तो हमारा जो मेन इन्वेस्टिगेशन का एरिया है ना, जो शुरुआत होती है, हम वोल्टेज तो चेक करेंगे ही, क्योंकि सिग्नल भी प्रेजेंट नहीं होगा तो अभी ये फाइव टाइम में जाएगा, ठीक है। तो ये एल वी डी एस क्लीन नहीं होगा या एल वी डी एस में डस्ट होगी तो भी ये प्रॉब्लम आ सकता है, लेकिन हम उस तरह से नहीं जाएंगे कि क्या क्या प्रॉब्लम आ सकती है उसको क्लीन करें। हम फॉल्ट देखेंगे पहले, ठीक है। कभी भी हम आ, सीधा लोकेशन पे नहीं जाए, पहले देखें कि क्या फॉल्ट है इसमें।
વોલ્ટેજ છે.
हम्म पहले अगर जो आपने कॉमन ग्राउंड लिया हुआ है तो पहले चेक कर ले कि ये ग्राउंड कनेक्टेड है क्या, ठीक है, इस तरह से ग्राउंड के साथ। अब ये जैसे ही आप ऑन करते हैं, देखो अभी प्रोटेक्शन में गया था, तो एवरी टाइम प्रोटेक्शन में जाएगा ना तो टीवी अपने आप इटसेल्फ चालू नहीं होगा, आपको पावर की दबाना पड़ेगा, ठीक है। और वोल्टेज पे भी आपको ध्यान रखना है। तो आप देखेंगे कि बारह वोल्ट प्रेजेंट हो गया और उसके बाद फिर प्रोटेक्शन में जा रहा है, ठीक है।
हम्म
उसके अभी इतना समय मिल गया हमें, कितना टाइम, जितना टाइम दो तीन सेकंड का है, जितने में एक टेस्ट पॉइंट को आप मेज़र कर सकते हैं।
हम्म चेक करने के लिए।
तो हमने एक टेस्ट पॉइंट मेज़र कर लिया। उसके बाद दूसरा टेस्ट पॉइंट मेज़र करने से पहले आपको प्रोब कनेक्टेड रखना है और सबसे लोवेस्ट थ्री पॉइंट थ्री पे टच करना है पहले, ठीक है।
हम्म
और उसके बाद फिर आप ये वोल्टेज देखेंगे पहले पावर ऑन करके, देखो थ्री पॉइंट थ्री आने के बाद बंद हो गए, ठीक है।
ચાલુ છે, ચાલુ છે.
और फिर प्रोटेक्शन में गया, मतलब देखो फिर से मैं दिखा देता हूँ, ये वोल्टेज जो है थ्री पॉइंट थ्री प्रेजेंट होते हैं एक सेकंड के लिए। हाँ, पावर की दबाइए, कांस्टेंट इस पे नज़र रखना।
आके जा रहा। हम्म कुछ सेकंड के लिए आके जा रहा है।
कुछ वोल्टेज आके बाद में फिर बंद हो जाते हैं। तो चलो हमारे थ्री पॉइंट थ्री के साथ कोई गड़बड़ी नहीं है।
हम्म
फिर हम पैनल के आउटपुट वोल्टेजेस में सबसे पहला आउटपुट वोल्टेज जो ए वी डी डी है, जो कि सोलह वोल्ट के बराबर होता है, वो मेज़र करेंगे। तो A V D D test point आपको ढूंढना है पहले, तो आप खुद ही देख सकते हैं, जैसे ये वन है, we on, ये यहाँ पर ए वी डी डी है, ठीक है।
हम्म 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 है।
तो इसको पहले आप टच करके रखेंगे टेस्ट पॉइंट। और और एक चीज़, कभी-कभी इसी साइड पी एफ, जैसे अभी ये तो इस लोकेशन पे टच नहीं हो रहा है कहीं से भी, कभी-कभी पी एफ इस साइड भी होता है दूसरे टेस्ट पॉइंट वाला, और ये ग्राउंड हो रहा होता है हिस्सा, और आप ऐसे रखोगे तो आप ग्राउंड के साथ टच कर दोगे और ये आईसी फायर हो जाएगी, तो चालू काम होने वाला काम भी फिर आपका बिगड़ जाएगा।
हम्म तो उसको कैपेसिटर को टच हो जाएगा, वो फायर हो जाएगी, बिगड़ जाएगा,
तो आपको खास ध्यान रखना है आपका multimeter का प्रोब टेस्ट करते समय कहीं से भी टच ना हो।
टच ना हो।
फिर वापस से आप ऑन करेंगे और multimeter पे खास ध्यान रखेंगे यहाँ पर जो वोल्टेज आके जाते हैं या नहीं।
आपने पावर की दबाना है पहले, ठीक है।
लेकिन कोई वोल्टेज नहीं है।
नहीं, कोई वोल्टेज नहीं है।
कोई वोल्टेज प्रेजेंट नहीं हुए। अब इस टेस्ट पॉइंट पे हम क्या चेक करेंगे, कंटिन्यूटी, कि ये शॉर्ट तो नहीं है कोई पॉइंट के साथ।
हम्म। कंटिन्यूटी।
तो आप पहले क्या कंटिन्यूटी में रखेंगे इसको। सबसे पहला आप यही चेक कर लोगे, क्योंकि सबसे जो वनरेबल जो पॉइंट है यही है, ठीक है।
यस।
तो आप इसको ग्राउंड से देखोगे पहले, तो यहाँ पर एक सौ अठासी ओम्स की रेजिस्टेंस बता रहा है ये, सो ये गलत है।
हम्म।
अब हम कोई भी मेजर करेंगे रेजिस्टेंस कोई भी सोर्स पी सी बी की।
वो सोर्स पी सी बी ले लो,
अब देखो इसमें A V D D test point जो है ये है, और इसको ग्राउंड से मेजर करेंगे तो आप देखेंगे वैल्यू शो नहीं कर रहा है, और यहाँ पर भी
कोई भी वैल्यू शो नहीं कर रहा, उल्टा भी नहीं है,
कोई भी वैल्यू शो नहीं कर रहा है A V D D test point, ठीक है।
शो नहीं नहीं कर। यस।
तो इससे आप खाली क्रॉस चेक कर सकते हैं कि ए वी डी डी के बीच में रेजिस्टेंस कितना होता है। और जब भी हम बात करते हैं कि भाई सोलह वोल्ट है तो वो तो रेजिस्टेंस उसमें कभी भी लो नहीं हो सकता। बंद है पहले आप बंद, नहीं नहीं वहाँ से निकाल दो, या तो ये, ये निकाला हुआ ये ठीक है, ओके।
नहीं नहीं नहीं, निकाल दिया।
सो इसका रेजिस्टेंस हमने अभी चेक किया जो एक सौ चौरासी Ohms का है, ठीक है।
One eight one eighty four.
तो पहले हम क्या करेंगे कि आईसी की पिन डिस्कनेक्ट किए बिना पहले ये सभी पीएफ को निकाल देंगे और चेक करेंगे, ठीक है।
हम्म। ओके जी।
डायोड इस पिन पे कनेक्टेड रहेगा और ये डायोड जो है टेस्ट पॉइंट पे कनेक्टेड रहेगा, ओके।
हम्म। यस।
सो अभी जो शॉर्टिंग है अगर जो ए वी डी डी लाइन में, तो वो डायरेक्टली आईसी से नहीं है, है ना, बीच में डायोड है जो भी है इसके पीछे है, मतलब इस लाइन के पीछे।
हम्म। इधर बीच में डायोड है, इसके पीछे। यस यस यस।
इसके लिए नॉर्मली हमको मेटेलिक फॉइल की ज़रूरत पड़ती है, जो कि अभी हमारे पास है नहीं, लेकिन
क्योंकि दूसरे इसको टच ना हो जाए।
हम इतने एरिया को खाली कट करके रखेंगे और बाकी एरिया को कवर कर देंगे मेटेलिक फॉइल से,
चिमटी देना भाई।
हम्म हम्म
ताकि जो फ्लक्स भी है उतरे नहीं उस जगह और हीट भी जाए नहीं जो जगह पे हमको हीट नहीं देनी है। और कभी-कभी ये भी होता है कि आप पास का पीएफ निकाल रहे हो, जैसे ये वाला, और ये कॉफ है ना ख़राब हो जाती है, ख़राब तो नहीं होती लेकिन इसका जो एस सी एफ टेप है वो ख़राब हो जाता है, ओके।
हम्म हम्म हम्म। खराब हो जाती है, जल जाता है।
आ,
कुछ लीजिए उसके लिए।
नहीं नहीं,
इसमें स्टिक है?
कल रखी थी ना।
अच्छा, ये भी वही क्या?
ये चारों डायोड है सर?
नहीं, ये पीएफ है।
पी एफ
हाँ।
देखो ये पीएफ चेक करने का सबसे आसान तरीका, यहाँ पर सी लिखा है, देखो कोडिंग में C D one four, C D one five, C D one six, C D one seven. अगर जो ये रजिस्टर होगा तो यहाँ पर देखो रजिस्टर है, ये इसका नंबर है आर एस, या आई सी होगी तो आई सी लिखा होगा, ठीक है।
जी जी जी
ट्रांजिस्टर होगा तो क्यू होगा, अगर जो मॉसफेट है तो भी क्यू होगा, क्योंकि मॉसफेट भी एक तरह का ट्रांजिस्टर ही है, इसलिए उसकी कोडिंग क्यू है।
जी। सर उस हाँ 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 सही है।
ये ठंडा होने दो पहले, फिर हम चेक कर लेंगे,
Yes yes sir,
ठीक है।
yes. अब कंफर्म चारों में से एक कुछ तो भी गड़बड़ है, शॉर्ट है,
सो हमारा जो कल्प्रिट कंपोनेंट शॉर्ट है, सो हम उनमें से एक देखेंगे कि कौन सा ख़राब है।
फुल शॉर्ट नहीं है।
तो ये ओके है।
तो चारों में से कंफर्म करना थोड़ा ये होता है, हार्ड होता है सर।
हम्म देखो ये है लगभग, क्योंकि ये कुछ बता रहा था।
हम्म
अभी हम ओम्स में ही रख देते हैं इसको पहले, कुछ ओम्स से शॉर्ट हो रहा हो तो ठीक है, कंटिन्यूटी से हटाकर।
ये शॉर्ट।
देखो ये एक सौ
ये देखो ये एक सौ
हम्म बाईस
बाईस ओम्स का रेजिस्टेंस बता रहा है।
बाईस बता रहा है।
सो ये हमारा कल्प्रिट कंपोनेंट
बाईस शॉर्ट।
तो राइट साइड में रखो उसको।
है।
हाँ यस यस,
सो ठीक है, और पीएफ चेक करना हो तो हमारे पास एक और चीज़ है, माइक्रोफेरेड जो है
माइक्रोफैराड में हम्म टेन माइक्रो
टेन माइक्रोफेरेड, ठीक है।
हम्म दस माइक्रोफैराड का है।
ये दस माइक्रोफेरेड का पीएफ है, ये टेन माइक्रोफेरेड, ये शॉर्ट नहीं है, ठीक है।
यस
माइक्रोफेरेड है इसलिए वो बता रहा था, ओके।
बराबर।
अगर जो ये पीएफ था तो नहीं बताता, तो टेन माइक्रोफेरेड, और ये जो है शॉर्ट था जो
ये भी टेन का है, वो तो माइक्रोफैराड बता रहा ही नहीं है।
ये खराब है सर,
बस खाली पड़ा है, जैसे कि हम शॉर्ट कर रहे हैं,
ये यही यस यही है वो।
ठीक है। कल्प्रिट कंपोनेंट तो मिल गया, लेकिन इनको भी मत लगाओ मेरे हिसाब से।
नहीं नहीं नहीं,
दे जो एक ही लॉट के बने हुए हैं ना पीएफ, कभी भी खराब हो सकते हैं, वो तो चलेगा, मैं निकाल दूंगा,
वो चारों भी बदलना चाहिए,
यही पीएफ डालना पड़ेगा या कोई भी चलेगा?
कोई भी चलेगा।
कोई भी चलेगा। लेकिन मैं बोलूँगा कि एवीडीडी लाइन का ही डाल दो, एवीडीडी लाइन का ही डाल दो, क्योंकि
लेकिन थोड़ा सा साइमल्टेनियसली हम्म
तो ठीक रहेगा।
देखो इसकी कैपेसिटी सोलह वोल्ट की है। तो हम एवीडीडी लाइन के सारे पीएफ निकाल रहे हैं।
चेंज कर यस।
इसको छूना मत उस एरिया में, इसको ठंडा होने देते हैं पहले, फिर माइक्रोफैरेड इसकी चेक करते हैं।
यस यस चेक कर सर।
बैकलाइट खराब है या इन्वर्टर खराब है तो कितनी बार?
व्हाट्सएप कर नहीं, अपने ग्रुप में आया ना वो।
टेन माइक्रोफैरेड, टेन माइक्रोफैरेड, ठीक है। तो हमारे जो काम की चीज़ हमको मिल गई है। अब देखो अभी ऑन किया हमने, ऑन हो गया सेवनटीन वोल्ट,
यस परफेक्ट, यस sixteen panel T V भी स्टार्ट होगा।
ठीक है, और टीवी start रहता है, ओके।
यस complete.
और इसका we ऑन जो वोल्टेजेस है, we on ये यहाँ पर टेस्ट पॉइंट अट्ठाईस, यही दो चेक कर लो, बहुत हो गया।
बाकी के अब सब आ जाएगा, हो जाएगा। होगा ये
इकतीस वोल्ट, वी डी डी आठ वोल्ट, एट पॉइंट सिक्स वोल्ट है, ठीक है।
सही है। साढ़े आठ वोल्ट है।
ओके, सो सभी पैनल वोल्टेज हमारे जो है वो बन चुके हैं। अब हम टीवी स्टार्ट करके देखते हैं स्क्रू।
यस
चलो उठाओ,
सर जी चलता है। ओके,
नो सिग्नल, और अपना वो वो वो, वो दे दो, वो दे दो H D M I cable.
प्रॉब्लम एकदम सॉल्व हो गया।
सो आप देख सकते हैं दोस्तों टीवी ठीक हो चुका है। और ये नए तरह का फॉल्ट जो अड़तालीस चालीस इंच के टीवी में forty R four eighty two B जो मॉडल है उसमें हमने ये फॉल्ट ठीक किया। सो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं। अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंचाइए। अगर जो मेरी चैनल सब्सक्राइब ना की हो तो सब्सक्राइब कर दे ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलेंगे। अगर जो बेल आइकॉन भी दबा रखा है और मेरे वीडियो सबसे पहले देख पाओगे। शुक्रिया दोस्तों, thanks a lot, bye.
लो।
बंद करो।